Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, वास्तुशास्त्र के अनुसार कुछ प्लांट्स ऐसे होते हैं जिन्हें घर में रखना बहुत शुभ माना जाता है और बोलते हैं कि ये प्लांट धन को भी आकर्षित करते हैं। तो कौन-कौन से प्लांट हैं और किस दिशा में आपको इन्हें रखना चाहिए, इस वीडियो में आपको बताऊंगी, इसलिए वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिए, काफ़ी हेल्पफुल है। और पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। तो फर्स्ट नंबर पर मेरे सामने आप देख रहे हो तुलसी का प्लांट। तुलसी का प्लांट सभी को पता है कि घर में रखना बहुत शुभ माना जाता है, लेकिन इसे रखने की सबसे अच्छी जगह होती है उत्तर पूर्व दिशा। उत्तर पूर्व दिशा में इसलिए रखा जाता है क्योंकि ये दिशा जो होती है धन के देवता की मानी जाती है, कुबेर दिशा होती है ये वाली, इसलिए इसे उत्तर पूर्व दिशा में रखा जाता है। आर्थिक समृद्धि के लिए भी तुलसी का पौधा बहुत अच्छा होता है हमारे घर के लिए। और तुलसी के पौधे की आपको पूजा भी ज़रूर करनी चाहिए। शाम के टाइम इसके पास आपको दिया ज़रूर जलाना चाहिए। इसके अलावा तुलसी को पौध-, के पौधे को ग्रो करना भी बहुत आसान है। इसके जो ऊपर बीज उगता है इसी से इसको उगाया जाता है। इसके अलावा आप इसको कटिंग से भी उगा सकते हो। इसे घना करने के लिए जो इसके ऊपर काफ़ी सारा बीज उगता है आपको उसे टाइम टाइम कट करते रहना चाहिए। इसके बाद है मनी प्लांट। तो मनी प्लांट भी घर में रखना बहुत शुभ माना जाता है। मनी प्लांट की सबसे अच्छी दिशा होती है दक्षिण पूर्व दिशा। इस, इसे इस दक्षिण पूर्व दिशा में इसलिए रखा जाता है क्योंकि इस दिशा के देवता श्री गणेश जी माने जाते हैं, जो कि सभी परेशानियों को ऐसा बोलते हैं कि हर लेते हैं इस तरीके से। तो आप मनी प्लांट को दक्षिण पूर्व दिशा में रखिए, जो कि आपको बहुत शुभ फल देगी। ये मनी प्लांट की जो ब्रांचेस फैलती हैं इन्हें आपको नीचे की साइड में कभी भी नहीं लटकाना चाहिए, हमेशा ऊपर की तरफ लटकाना चाहिए। कहते हैं कि जितना मनी प्लांट घर में फैलता है उतना ही शुभ माना जाता है। तो मनी प्लांट को भी आप बहुत इजी ग्रो कर सकते हो और इसकी केयर करना भी बहुत आसान होता है। मनी प्लांट को आप पानी में भी ग्रो कर सकते हो। नेक्स्ट है हमारा पान का पौधा। तो पान के पौधे पर भी लक्ष्मी जी निवास करती हैं, तो पान का पौधा भी बहुत ज़्यादा शुभ होता है। इस पौधे की सबसे अच्छी दिशा होती है पश्चिम दिशा। पश्चिम दिशा में रखने से ये आपके घर में बहुत अच्छा अपना शुभ फल देते हैं पौधे। इस दिशा में आपको कभी भी जो कांटे वाले हमारे पौधे होते हैं उन वाले को नहीं रखना चाहिए। इसमें सिर्फ हमें ऐसे रखने चाहिए जो कि शुभ होते हैं, जैसे पान का पौधा हो गया, इस तरीके से ऐसे पौधे आपको इस दिशा में रखने चाहिए, पश्चिम दिशा में। इस पान के पौधे को भी ग्रो करना बहुत आसान होता है। इसे आप पानी में भी ग्रो कर सकते हो, मिट्टी में भी ग्रो कर सकते हो बहुत इजी से। नेक्स्ट है क्रेसुला का पौधा। तो क्रेसुला का पौधा जो होता है ये भी घर में बहुत शुभ होता है। बोलते हैं कि ये चुंबक की तरह पैसे को अपनी ओर आकर्षित करता है। तो क्रेसुला के पौधे को आप हमेशा जो हमारा मेन द्वार होता है, मतलब मेन गेट होता है, उसमें अंदर जाते टाइम आपको दाहिने साइड में इसको रखना चाहिए। इस तरह से अगर आप इस तरीके से रखोगे इसे तो ये बहुत अच्छा आपके घर में मतलब सकारात्मक ऊर्जा को भी प्रवेश देता है और बहुत ही अच्छा ये घर में माना जाता है। इसे रखने से धन की वृद्धि होती है क्रेसुला के पौधे को। इसकी पत्तियों से भी आप इसको ग्रो कर सकते हो, छाया में भी रख सकते हो, धूप में भी रख सकते हो, बहुत शुभ पौधा है। नेक्स्ट है हमारा फेंगसुई या फिर लकी बैम्बो। लकी बैम्बो को भी घर में रखना बहुत शुभ माना गया है। घर में सुख शांति समृद्धि के लिए लकी बैम्बो को लगाया जाता है। इसकी सबसे अच्छी दिशा होती है दक्षिण पूर्व दिशा। इस दिशा में रखने से ये और भी ज़्यादा पावरफुल हो जाता है। इसे आप मिट्टी में भी लगा सकते हो, पानी में भी लगा सकती हो। इसके कटिंग भी बहुत इजी चलते हैं और बहुत ज़्यादा केयर भी इसको नहीं चाहिए होती है। मैंने देखिए यहाँ पर इसकी कुछ कटिंग्स मिट्टी में लगाई हुई हैं। पानी में अगर आप लगाते हैं तो इसका कम से कम तीन से चार दिन में एक बार पानी बदलते रहिए, साफ़ करते रहिए, तो इसका पौधा आपके पास बहुत शुभ होता है। फेंगसुई होते हैं इसके, जो कि आप ड्राइंग रूम में भी रख सकते हो डेकोरेट के लिए। नेक्स्ट है जेड का पौधा। तो जेड का पौधा भी हमारे घर में सकारात्मक ऊर्जा को बढ़ाता है और बहुत शुभ भी ये माना जाता है। इसे आप उत्तर पूर्व दिशा में रखिए या फिर घर में जब हम प्रवेश करते हैं तो दाहिने हाथ की तरफ आप इसको रखिए मेन गेट पर बाहर, तो भी इसका बहुत अच्छा फल आपको मिलता है। इसे ग्रो करना भी बहुत आसान होता है। इसकी छोटी-छोटी कटिंग से भी आप इसको ग्रो कर सकते हो। इसके अलावा आप इसे छाया में भी रख सकते हो और धूप में भी रख सकते हो। बहुत ज़्यादा केयर की भी इसको ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसमें सिर्फ आपको पानी कम डालना होता है। इसकी पत्तियां जो आप देख रहे हो इनमें पहले से पानी स्टोर करके रहता है। सो इसके बाद है हमारा समी का पौधा। तो समी का पौधा भी शनि देव जी को प्रिय होता है, तो ये भी घर में रखना बहुत शुभ होता है। लेकिन इसको रखने की सबसे अच्छी दिशा जो होती है वो होती है वो होती है दक्षिण दिशा। लेकिन इसे चाहिए धूप, और अगर आपके यहाँ दक्षिण दिशा में धूप नहीं आती है तो आप इसे पूर्व दिशा या फिर ईशान कोण में भी रख सकते हो।
इसके ऊपर छोटा सा फूल भी आता है मर्जेंटा कलर का, जो कि देखने में बहुत सुंदर लगता है। समी के पौधे को भी घर में ज़रूर लगाना चाहिए, बहुत फ़ायदेमंद होता है। इसके पास अगर आपको पूजा करनी है तो आप मंदिर में पूजा कर सकते हो, घर में इसकी पूजा ना करिए। सो अब नेक्स्ट है हमारा केले का पौधा। केले का पौधा बहुत ज़्यादा हमारे घर में पवित्र माना जाता है, इसकी पूजा होती है तो इसे भी घर में ज़रूर लगाना चाहिए। इसकी सबसे अच्छी दिशा होती है ईशान कोण में, या फिर आप इसे उत्तर पूर्व दिशा में भी लगा सकते हो। केले के पेड़ को हमेशा पिछले हिस्से से लगाना चाहिए तो ये ज़्यादा शुभ फल देता है। इसकी अगर आप घर में पूजा करते हो तुलसी के पौधे के पास रख के तो ये बहुत शुभ फल आपके घर में देता है। सो friends, इस वीडियो में इतना ही। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो thank you so much and bye bye.